गुद मॉर्निंग फ्रेंड्स तो चलिए हम देखते हैं आज का ट्रेट कैसा रहाता है आज का जो है वो पॉजेटिव खुल रहा है और जो कल लास्ट आपने देखा था कल के ट्रेट में हमें 3,391 रूपीज का प्रॉफित भा था जिसमें हमें 37 रूपीज 44 पैसे का कई यह क्री का फ्रेंट कुल रहा है ऑज तो कोशिस करेंगए कि हम लोग कॉल के साइड में बनाएग तो जो भी ट्रेट लेते हैं आपके साथ सेयर करते हैं जैसा कि आप देख रहा है कि मारकेट निगेटिव के बाद पॉसेटिव साइड जारा है तो जो फोले हिश गाया एक trade जो है वो हम लोग call side का बनाएंगे तो चलिए देखते हैं इस वार जो है आज जो है time decay बहुत ज्यादा हो सकता है तो उस time decay से बचने के लिए जो हम लोग लेंगे वो next expiry का लेंगे ताकि dicay जो है हमारा वो जादा ना वो डिके अमारा बजल तो हम लोग trade जो है वो next expiry का लेते है जो कि है lo 17 october का और हम हमanızo city का जो है टेर्ट वो THIS भाय करते है तो देखते हैं जो यह है 30 quantity हमारा बाय हो गिए है जो 50,000 का तो देखते हैं इसमें कितना profit हमें मिलता है वो आपके साथ share करते हैं तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि हम जो है profit वो बर के हमारा जो profit है वो 1300 के आसपास book हो गया है तो अगला trade मिलता है तो फिर आपके साथ share करते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं कि bank nifty का data जो है वो positive हो चुका है तो हम लोग जो है अब एक trade जो है हम लोग positive side का बनाने का सोच रहे हैं ऐसा इसलिए है क्योंकि जो है आप देख सकते हैं कि एकदम हमारा जो stop loss होने वाला है वो बहुत ही छोटा होने वाला है क्योंकि यह जो क्रोस करता है तो हमारा stop loss हो जाएगा और इसके उपर जाता है तो हमें profit मिल जाएगा तो इतना छोटा stop loss होता है तो वहां पर trade लेने में बहुत ही सही समय होता है तो हम लोग एक trade जो है वो call side का initiate करते हैं तो हम लोग कोसिस करते हैं कि फिर से जो trade है वो next expiry का ही ले ताकि जो है हमारा जो क्या करते हैं decay हो वो नहीं हो क्योंकि आकल का अच्छा movement के बाद आज थोड़ा decay संबख हो सकता है तो चलिए देखते हैं आज का trade जो है वो फिर से एक बार हम लोग call side 30 quantity initiate करते हैं तो देख रहे हैं कि जो है यह super train के नीचे अभी एक भी जो है हमारा candle close नही दोर जा रहा है तो यह जितना ऊपर का candle बनता है तो हम लोग जो है उस trade को या तो ट्रेल करने की कोशिस करेंगे या फिर profit book करेंगे तो इसी लिए हम लोग super train के आसपास में ही trade लेते हैं क्योंकि थोड़ा ज्यादा जो है loss कम हो और profit हम लोग ज्यादा gain कर पाएं तो देख प्रिशन देट के आसपास चल रहा है तो मैं इसे close करने का कोशिस करता हूं क्योंकि candle जो है वह बहुत बड़ा और यह जो है वह 2278 रुपीच के आसपास जो है वह book हुआ है अगला trade लेते हैं तो फिर आपके साथ share करते हैं तो यहां पर हम लोग जो है एक और trade में call side का trade मे गोशते हैं और देखते हैं कि जो है हमारा जो profit है वो कम होने लगा है क्योंकि market जो है जैसे ही हमने trade लिया वहां से reverse ले लिया है तो हम लोग इसमें loss book करके ही निकलते हैं क्योंकि time जो है वो तीन बच के 19 मिनट के आसपास हो गया है तो देखते हैं हमने stop loss लगा दिया है अ time के बाद कहें कि decay भी बहुत तेजी से होगा अभी तो देखते हैं कितना profit हम लोग book कर पाते हैं तो आज का trade इसी तरह का रहा हमने अच्छा profit gain के लिए था उसके बाद दुबारा भी profit हुआ पर हम profit book नहीं कर पाए और जैसे ही हुआ और market बहुत तेजी से ही वो reverse कर गया औ देख सकते हैं कि जो हमारा trade है वो 45 quantity है तो हम लोग का जो है एक बार के लिए माइनस में चला गया था तो इसको जो है हम लोग trail करते हैं क्योंकि time जो है वो खतम होनी को आ गया है तो trail करके जो भी हमें profit मिलता है उतना ही profit आज बुक करते हैं और आज के लिए जो है हम 928 आज तर दीचे की वज़ासे जो है premium हो कम होता चला जाता है कि अरुआ है झाल झाल